अभी देश के अंदर लोकसभा चुनाव का आखिरी चरण आ चुका है। देश ने एक बड़े महापर्व में अपनी भागीदारी दी है। वहीं पर लगातार तमाम राजनीतिक दलों ने अपने अपने प्रतिनिधित्व को लिए कह दिया है कि वो जीत कर आ रहे हैं। आज हमारे साथ हैं बहुजन समाज पार्टी के कट्टर समर्थक भाई सुदेश आर्य जी। सबसे पहले सुदेश जी, आपका कार्यक्रम में स्वागत है।
जय भीम, नमो बुद्धाय।
सुदेश जी, इस बार की जो लड़ाई है ये कुछ अलग तरीके से दिख रही है। क्या लग रहा है इस बार बहुजन समाज किसकी तरफ जा रहा है?
देखिए, मैं बताऊँ, बहुजन आपने लड़ाई की बात की है तो ये जो साढ़े चार पाँच साल में अत्याचार हुआ है, खासकर मनुवादी ताकतों ने बहुजन समाज पर छांट कर उनको अत्याचार किया है, तो वो वानगी कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप से आपको इस वोट में मिलेगी। और जो सत्ता परिवर्तन की बात की जा रही है गठबंधन, महागठबंधन और क्षेत्रीय दलों द्वारा, तो ये पूरी तरह बहुजनों का एकजुट होने से कहीं ना कहीं आपको इस राजनीतिक रूप से बदलाव मिलेगा। और भारत में आने वाले दो हज़ार उन्नीस का जो चुनाव हो रहा है, लास्ट चुनाव, क्योंकि मोदी जी जिस तरह से कल का हमने उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, चेहरा लटका हुआ था, हारे हुए लग रहे थे। और मुझे लग रहा है वो बनारस से भी हार रहे हैं। और आज की ब्रेकिंग न्यूज़ ये थी कि वो गुफा में जाके छुप गए, हो सकता है चीन के रास्ते झोला उठा के निकल भी गए हों। तो मोदी जी का हारना भी कोई बड़ी आश्चर्यजनक बात नहीं होगी, क्योंकि एक सैनिक को वो वहाँ से हटवाते हैं, वहाँ के जो और जो वहाँ के साधु संत लोगों ने पर्चा दाखिल किया था उनको हटाते हैं। तो इसका मतलब है मोदी जी हारे हुए तो पहले ही हैं, तो अब हमें लगता है राजनीतिक रूप से वो हारेंगे और बनारस उन्हें हरा के भेजेगी।
सुदेश जी, क्या लग रहा है इस बार देश का पहला दलित प्रधानमंत्री देखेगा?
बिल्कुल देखिएगा, सत्तर सालों में कॉन्स्टिट्यूशन आपको राइट देता है कि भारत में जो जन्म ले चुका है, जो व्यक्ति जन्म ले चुका है, वो संविधान की किसी भी जाके पीठ पे बैठ सकता है। तो हमें लगता है कि भारत में जिस तरह से माहौल बना है, खासकर माननीय बहन जी ने जिस तरह से पूरे भारत की राजनीति को अपने चालीस साल के तजुर्बे को उन्होंने यूज़ किया है और मान्यवर कांशीराम बाबा साहब की जो आइडियोलॉजी थी वो लोगों के बीच में ला के रखी क्षेत्रीय दलों के साथ का, और उन क्षेत्रीय दलों ने बहन जी को पूरी तरह सपोर्ट किया है। और आज पूरे तौर पर आप पूरे मीडिया सोर्स में देख लीजिए, मोदी बनाम बहन जी, मतलब बहन जी को प्रधानमंत्री तौर पर हम लोग देखते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में वही सबसे बड़ा विपक्ष का चेहरा है और वही हो सकता है कि दो हज़ार उन्नीस के तेईस तारीख के बाद प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में आपको बहन जी का चेहरा दिख जाए।
लेकिन हर बार जैसे आपने संविधान की बात कही, संविधान के अनुसार उन्हें प्रधानमंत्री पद बनने का अधिकार है, लेकिन ऐसा क्या कारण रहा कि पिचासी पे हमेशा पंद्रह भारी रहा?
तो सबसे बड़ा कारण है आर्थिक रूप से हम लोग कमज़ोर हैं। आर्थिक संसाधनों का जो पूरा ताना बाना है वो अभी भी पंद्रह परसेंट लोगों के पास है। शैक्षणिक संस्थानों में उनकी एक, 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 एक तरह से पूरी मोनोपोली है।
पूरा विज्ञान और पूरा जो उनके पास आर्थिक तंत्र है वो उनके पास है। तो आर्थिक संसाधनों की कमी होने के कारण बहुजन समाज आज भी उनके ऊपर आश्रित है। और ये जब तक बहुजन समाज आर्थिक रूप से मजबूत नहीं होगा, हम लोगों की यही कोशिश रही है कि बहुजन समाज अपने स्व आश्रित बने, अपने व्यवसाय छोटे छोटे खोले, अपनी दुकानें बनाए, जिससे स्व आश्रित हो जाएगा तो डेफिनेटली आपको उन लोगों के पास नहीं जाना पड़ेगा रोजगार के लिए जो लोग आपको अभी भी शोषण कर रहे हैं फैक्ट्रियों में, दुकानों में, खेतों में और भी कई तरीके से। तो शोषण का एक ही तरीका है कि पंद्रह परसेंट से हटना है तो आपको रोजगार की तरफ जाना पड़ेगा।
इस बार योगी के गढ़ में आप कितना सोच रहे हैं कि बीएसपी कितना धमाल करेगी?
योगी की गढ़ तो कोई था ही नहीं, झूठ मूठ का बैठा हुआ घंटा बजाने वाला व्यक्ति जिसकी खुद की कोई विचारधारा नहीं है, जो नफरत की राजनीति करता है, सिर्फ और सिर्फ लोगों को बहकाने पर, डरा डराने पर। और कहीं ना कहीं आपको मैं बताऊँ, क्योंकि मैं आपको पता है मैं लगभग तीन साल से ई वी एम के खिलाफ लगातार ज़मीनी स्तर पर लड़ा हूँ दिल्ली में। तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का बड़ा खेल रहा है। चुनाव आयोग आज भी उसी तरह से चल रहा है जैसे मनमानी पहले कर रहा था, लेकिन मुझे लगता है इस बार कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत उसने बदलाव किया, वी वी पैट के माध्यम से पूरे भारत में लगाई गई हैं, तो थोड़ा बहुत ट्रांसपेरेंसी हो सकती है। तो मोदी का ऐसा कोई हुआ नहीं है देश में, ना मोदी का ऐसा कोई तंत्र है, ना योगी का कोई तंत्र है। आप लोग, हम लोग मीडिया के द्वारा उनका नाम लेते हैं, मैं तो उसका नाम लेना भी पसंद नहीं करता हूँ। कोई हमारे बहुजन महापुरुष हैं, आज जिसकी जन्म उत्सव के लिए हम बैठे हुए हैं, खड़े हुए हैं, हम तो उनकी बात करें, बाबा साहब की बात करें, मान्यवर साहब की बात करें, बहुत से महापुरुष हैं ऐसे बहुजन जिनकी बात करें तो ज़्यादा बेहतर है कि योगी वोगी तो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखते, पहले भी नहीं आज भी नहीं, वोट भी नहीं देते हम तो उन्हें, हम इसलिए बात भी नहीं करते उनकी।
ये थे हमारे साथ सुदेश आर्य जी, जो बसपा के कट्टर समर्थक हैं और लगातार बसपा को बढ़ाने में लगातार सड़कों पे लगातार कार्यरत कर कार्य कर रहे हैं। और साथ में इन्होंने साफ शब्दों में कह दिया कि इस बार देश पहला देश का दलित प्रधानमंत्री देखेगा और इसी डर से नरेंद्र मोदी जाके गुफाओं में बैठ चुके हैं और वो संन्यास की तरफ अग्रसर हो चुके हैं। इसी के साथ मैं सरदार बलविंदर सिंह, नीला सलाम न्यूज़ से धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।